मुख मंत्री शीराषीन चौहान में चिक्षिस्था शिक्षा मंत्री विर्शाथ सारंग। महत्पूर्ण बैठ़क की और कोरोना के नियंत्रन को लेकर चर्चा की मुखमंत्री श्री चोहान ने कहा कि प्रदेश में फैलते COVID-19 शंक्रमों को देखते हुए तीन दिन में तीन गोना आधेक आशिजन की आपूर्ती सुनिश्यत की गई है मुखमंत्री ने कहा है कि प्रदेश में 11-14 अप्रेल तक ठीक करन उस्तों मनाये जाएगा इस दोरान प्रती दिन पांच लग ठीके लगाने का लक्ष रखा गया है जिन जिलों के ग्रायमिल शित्रों में संक्रमन अधिक फेल रहा है वहाँ ठीक करन के लिए बिशेश गतिविदिया संचालित की जाएंगी कोरोना संक्मन से हुई मिर्त्यूक लिका कांग्रेस ने भाजपा सरकार पर गंभीर आरोप लगाए है कांग्रेस का कहना है कि बोपाल में पिछले 24 गंटों में 49 लोगों की कोरोना से मौत हुई है अस्पतालों बैट्स की कमी है और इलाज के नाम पर लूट खसोट मची हुई है आज बिस होमेपेथिक दिवस के अउसार पर होमेपेथिक चिकिस्चा के जनक ट्र क्रिस्चन फेटरिक सेम्यल हैनिमेन की प्रित्मा पर कृष्णी मंत्री कमल पटेल ने मालयार पढ़कर उन्हें नमन किया उन्होंने इस दिवस पर सभी को सुपकान नायमी दी मुकमंत्री स्रीचोहान ने मनला जिले की संकट प्रवंधन समीती की सदस्यों से कुरोणा नियंत्रन पर महत्मूर चर्चा की उन्होंने सदस्यों से जिले में पुलिस सेवं प्रसासन दोरा की गई तैयारियों के बारे में जाना शेहरी चेत्र में जारी 60 गंटों के लॉकडाउन पर सेहर में सनाटा पसरा रहा पूरी तरह से नगर एवम नगर के आसपास की चेत्रों की सभी दुगाने पूर्ण रोप से बंद रही इकका दुखका लोग ही सड़क पर नजर आए कोरोना संक्रमन को रोखने के लिए नगर पल के चेत्र में लगातार प्रयास किये जा रहा है लागडाउन की चलते बजार बंद हैं ऐसे में नगर पल के परसासन दौरा बजार को सेनिटाइज किया गया इछले 24 गंटों में जिले में मिले 66 नए कोरोना पाजिटिव सभी संक्रमन को आईसलेशन में रखा गया है इसी दौरान उपचार के बाद पुराने 10 कोरोना संक्रमन स्थान पर घर भी लोटे बट से कोरोना संक्रमन के चलते केंदरी विद्याले में 10 वी एवं 12 प्रिक्षा है जो 12 एवं 13 प्रल्ग होनी थी वे अप आफ लाइन के स्थान पर ऑनलाइन होगी सलस्ता के प्राचार ने सभी अभिवाकों से बच्चों को इस्कूल ना भेजने का अन्रोथ किया है